Hello guys, welcome back to our new video. मेरा नाम है प्रियांश। तो दोस्तों, आज की video mai मैं आपको बताने वाला हूं coriander यानी कि धनिया के बारे में, किस तरीके से आप लोग घर में धनिया ग्रो कर सकते हो बड़ी आसानी से, कौन से सीड्स हमें यूज़ करने चाहिए, क्या हम किचन में जो हमारा धनिया होता है उससे इस तरीके का धनिया ग्रो कर सकते हैं या फिर हमें मार्केट से सीड लेके आने होते हैं, और धनिया को ग्रो करने का सबसे बेस्ट टाइम कौन सा होता है, यानी कि सारी ए टू जेड नॉलेज आपको इस video में आज मिलने वाली है। तो इस वीडियो को आपको कंटिन्यूसली एंड तक देखना है ताकि आपको सारी नॉलेज मिल पाए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक और शेयर कर कर ज़रूर जाना। तो चलिए दोस्तों, अब चलते हैं थोड़ा सा फ्लैशबैक में और जानते हैं किस तरीके से होता है coriander ग्रो।
तो दोस्तों, बीज को उगाने से पहले हमें मिट्टी तैयार करनी होती है। मिट्टी में तीन चीज़ें मिलानी होती हैं हमें। सबसे पहली नॉर्मल ज़मीन की मिट्टी, दूसरी चीज़ एक अच्छी organic खाद। यहाँ मैंने वर्मी कंपोस्ट ली है, आप भी इसी का इस्तेमाल करोगे तो आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तीसरी चीज़ है कोकोपीट, ये ऑप्शनल है, आपके पास हो तो मिलाना, नहीं हो तो आप इसको मत मिलाइए। अब इन तीनों चीज़ों का मिक्सचर आपको अच्छे तरीके से मिला लेना है। इन मिक्सचर को आपको कुछ इस प्रकार से बनाना है। आपको लेनी है सिक्सटी परसेंट ज़मीन की नॉर्मल मिट्टी, तीस परसेंट खाद और दस परसेंट कोकोपीट अगर आपके पास है, अगर नहीं है तो खाद को आपको चालीस परसेंट लेना है। अब धनिया को ग्रो करने के लिए हमें एक ऐसा कंटेनर चाहिए होगा जो ज़्यादा गहरा ना हो लेकिन चौड़ा हो। तो चलिए, अब मिट्टी बन चुकी है, अब बारी आती है बीज की। तो अच्छा धनिया उगाने के लिए हमें अच्छे ही बीज लेने होंगे। तो अच्छे बीज आपको मार्केट से मिलेंगे, यानी जो पैकेट वाले बीज होते हैं वो आपको लेने पड़ेंगे। ये बीज हाइब्रिड होते हैं और अच्छी वैरायटी के होते हैं, इनसे अच्छा धनिया उगता है। तो चलिए अब बात करते हैं एक ऐसी इंपॉर्टेंट टिप के बारे में जिसको यूज़ करने से आपके धनिए के जो बीज हैं वो डबल हो जाएंगे क्वांटिटी में और वो जल्दी भी ग्रोथ करेंगे। आपको किसी पत्थर, किसी ईंट या बेलन की मदद से बीज को दो हिस्सों में बांट लेना है। इस तरीके से बीज जल्दी ग्रो होता है और बीज की क्वांटिटी ज़्यादा भी हो जाती है। तो अब आप देख सकते हो पहले बीज गोल थे, अब ये बीज दो हिस्सों में बट चुके हैं और अब ये बीज बिल्कुल तैयार हैं मिट्टी में उगाने के लिए। तो चलिए इनको उगाते हैं मिट्टी में। धनिए के बीज काफ़ी छोटे होते हैं साइज़ में, इसीलिए हम इनको मिट्टी के अंदर दबाते नहीं, मिट्टी के ऊपर इनको हम स्प्रिंकल करते हैं और इसके ऊपर दोबारा से एक लेयर मिट्टी की बना देते हैं। तो जितने भी छोटे बीज होते हैं उनको ग्रो करने का यही तरीका होता है, उनको मिट्टी के अंदर ज़्यादा नहीं दबाया जाता, क्योंकि अगर ज़्यादा अंदर हम इन बीजों को दबाएंगे, जितने भी छोटे बीज होते हैं, तो ये बीज अच्छे तरीके से, ठीक तरीके से ग्रोथ नहीं कर पाएंगे। और जो मेथड आज मैं बीज को लगाने के लिए इस्तेमाल कर रहा हूँ, इसको एग्रीकल्चर में बोलते हैं ब्रॉडकास्टिंग मेथड। बीज लगाने के काफ़ी सारे मेथड होते हैं, जैसे कि seed drill method, ploughing country plug method, इस तरह के काफ़ी सारे मेथड्स होते हैं। तो आज जो मेथड हम यूज़ कर रहे हैं इसको बोलते हैं ब्रॉडकास्टिंग मेथड। इसमें बीज हम हाथ से ही बिखेर देते हैं।
बीज को मिट्टी में डालने के बाद हमें वही सेम मीडिया जो हमने पहले बनाया था उसकी आधा इंच लेयर मिट्टी के ऊपर डाल देनी है ताकि बीज कवर हो जाएं और जब हम इन्हें बीजों में पानी दें तो ये बीज अपनी जगह से हिले ना। मिट्टी की लेयर बनाते समय आपको घबराना नहीं है। अगर मिट्टी की लेयर थोड़ी सी ज़्यादा भी हो जाए तो कोई बात नहीं, बीज उसके बावजूद भी मिट्टी में से बाहर आ जाएंगे। तो चलिए अब बारी आती है मिट्टी में वाटरिंग करने की। वाटरिंग हमें करनी है एक स्प्रेइंग बॉटल से। तो यहाँ पे कुछ लोगों के पास स्प्रेइंग बॉटल नहीं होती तो वो ऐसे घर में जो प्लास्टिक की वाटर बॉटल होती हैं इनको रिसाइकल करके भी बॉटल, अपनी स्प्रेइंग बॉटल बना सकते हैं। अगर आपके पास थोड़े से पैसे हैं तो आप मार्केट से भी स्प्रेइंग बॉटल ख़रीद सकते हैं, नहीं तो अच्छा जुगाड़, अच्छा डाई हैक ये भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए अब 15 से 20 दिन बाद धनिया इस तरीके का आपको नज़र आएगा, उग जाएगा। अब 15 से 20 दिन बाद धनिया तो हमारा उग चुका है, लेकिन कुछ लोग क्या करते हैं इसी स्टेज पे रुक जाते हैं और सोचते हैं कि धनिया अब बड़ा हो जाएगा। लेकिन हर प्लांट को, चाहे वो फूल वाला प्लांट हो, सब्जी वाला प्लांट हो, किसी भी तरह के प्लांट को फर्टिलाइज़ करना बहुत ज़रूरी होता है। तो फर्टिलाइज़र की जगह आज मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ एक ये ऑर्गेनिक मैन्योर जो कि है वर्मी कंपोस्ट। तो आप खाने पीने की चीज़ें घर में जब ग्रो करते हो तो आप भी चाहते हो कि आपको हेल्दी चीज़ मिले, केमिकल फ्री चीज़ मिले, तो इसका बहुत अच्छा ऑप्शन रहता है वर्मी कंपोस्ट। तो वर्मी कंपोस्ट आप अपने गार्डन में ज़रूर यूज़ करिए। तो एक से दो मुट्ठी वर्मी कंपोस्ट आपको अपने धनिया के पौधों में डालनी है। ये डिपेंड करता है आपका गमला कितना बड़ा है। जो मेरा ये पॉट है ये चौबीस इंच का इसका डायमीटर है, तो इसमें मैं दो से तीन मुट्ठी डालता रहता हूँ। तो आपको वर्मी कंपोस्ट हर दस से पंद्रह दिन बाद अपने धनिए के पौधों में, सॉरी धनिए के जो पौधे ही बोलेंगे हम इनको, धनिए के पौधों में डालते रहना चाहिए।
दोस्तों आपको हमारी आज की वीडियो कैसी लगी नीचे कमेंट में लिख के ज़रूर बताएं। इसी तरह की और वीडियोस देखने के लिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि मेरा भी मोटिवेशन बढ़े और मैं भी ऐसी वीडियोस आप लोगों के लिए और लेके आता रहूं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। पेड़ लगाते रहिए और धरती को हरा भरा बना के रखिए।